नमस्कार। उठो, जागो और तब तक ना रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। इन शब्दों के साथ आप देख रहे हैं डीएनएक्स विशेष। डीएनएक्स विशेष में आज हम बात करेंगे चिर युवा सन्यासी स्वामी विवेकानंद की। स्वामी विवेकानंद जिनकी जयंती 12 जनवरी को समूचा राष्ट्र युवा दिवस के रूप में मनाता है। 12 जनवरी युवा दिवस के अवसर पर स्वामी विवेकानंद की बातें एक बार फिर, उठो जागो और तब तक ना रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। छत्तीसगढ़ की धरती रायपुर में नरेंद्र के छोटे से जीवन के बचपन का दो वर्ष व्यतीत हुआ है। छत्तीसगढ़ की धरा में नरेंद्र के बचपन का दो वर्ष पर नज़र डालने से पहले एक और महत्वपूर्ण बात हम जान लें। स्वामी विवेकानंद बचपन के नरेंद्र ने कलकत्ता से रायपुर तक की यात्रा की थी। रायपुर आने के लिए उन्होंने बैलगाड़ी का इस्तेमाल किया था। nagpur से बैलगाड़ी से रायपुर की यात्रा करते समय ही रास्ते में दिखे मधुमक्खियों के छत्ते में उलझ गया था बालक नरेंद्र का मन, और यहीं से पाया था बाल नरेंद्र ने अध्यात्म का शहद। अपनी छोटी सी आयु में समूची दुनिया को मानवता व भारत की महानता का बड़ा संदेश देने वाले स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम था Narendra. My brother and sister of America, चंद शब्दों के इस संबोधन से पूरी दुनिया को मंत्रमुग्ध कर बांध देने वाले स्वामी विवेकानंद अपनी बातें रखने के लिए मिले चंद क्षणों के शब्दों में अध्यात्म के शहद की मिठास पूरी दुनिया को चखाने वाले स्वामी को दुनिया देखती ही रह गई, सुनती ही रह गई। शिकागो धर्म सम्मेलन में यह हम सभी जानते सुनते आए हैं। कैसे बने नरेंद्र स्वामी विवेकानंद, आज इस वीडियो में हम जानेंगे। आप बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। संकल्प के साथ लक्ष्य हासिल करने आगे बढ़ें, ऐसा आह्वान करने वाले महान सन्यासी चिर युवा स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाता छत्तीसगढ़ की धरा से भी रहा है। युग पुरुष स्वामी विवेकानंद जब रायपुर आए वो साल था 1870 का। उन दिनों बाल नरेंद्र चौदह वर्ष के किशोर थे। नरेंद्र के पिता विश्वनाथ बाबू अस्वस्थ थे। कलकत्ता के चिकित्सकों ने स्वास्थ्य लाभ के लिए उन्हें जलवायु परिवर्तन का सलाह दिया। जलवायु परिवर्तन के लिए उन्होंने निर्णय लिया रायपुर आने का, और विश्वनाथ बाबू परिवार सहित रायपुर आ गए। विश्वनाथ बाबू का परिवार सहित रायपुर आना यह भी स्पष्ट करता है कि रायपुर की आबोहवा उन दिनों इतनी स्वच्छ और स्वास्थ्यवर्धक थी कि मरीजों को रायपुर जाने की सलाह डॉक्टर दिया करते थे। शहर में तालाब और बाग बगीचों की बड़ी संख्या थी। यहाँ पे आबादी भी कम ही थी। यहाँ के रमणीय वातावरण को देखकर बाबू विश्वनाथ ने अपनी पत्नी और पुत्र को भी रायपुर बुला लिया था। उन दिनों रायपुर कलकत्ते से रेल लाइन से नहीं जुड़ा हुआ था, अतः कलकत्ते से इलाहाबाद एवं वहाँ से जबलपुर और nagpur होते हुए रायपुर आना होता था। nagpur से रायपुर तक की यात्रा बड़ी कठिन थी। बालक नरेंद्र ने भी nagpur से रायपुर तक की यात्रा बैलगाड़ी से पूरी की। उन्हें nagpur से रायपुर तक आने में पंद्रह दिन लगे थे।
nagpur से रायपुर का मार्ग पूरा वनों से आच्छादित था। मनोरम प्राकृतिक दृश्यों से narendra का सुध-बुध जैसे लुट ही गया। उन्होंने अपने अनुभव में लिखा है, मैं वैसी अवस्था में बैलगाड़ी में पड़ा रहा, कुछ स्मरण नहीं। जब मेरी चेतना लौटी तो देखा कि यह स्थान बहुत दूर छूट गया है। मैं बैलगाड़ी में अकेला था। रायपुर आते समय रास्ते में मधुमक्खी का छत्ता देखकर उनके मन में अध्यात्म का बीज रोपित हुआ और रायपुर में ही दूधाधारी मठ, जैतूसाव मठ और महामाया मंदिर में होने वाली धार्मिक आयोजनों ने अध्यात्म के इस बीज को वृक्ष के रूप में विस्तार दिया। हम कह सकते हैं छत्तीसगढ़ से ही पूरी विश्व को अध्यात्म का संदेश देने वाले विशाल वृक्ष का बीज रोपित हुआ। उन दिनों narendra तृतीय श्रेणी के छात्र थे। रायपुर में तब कोई विद्यालय भी नहीं था, अतः शिक्षा का दायित्व तो घर पर ही उनके पिता को पूरा करना पड़ा। यह शिक्षा केवल किताबी नहीं थी, वास्तव में यह शिक्षा थी ज्ञान की। पिता विश्वनाथ अनेक विषयों पर अपने पुत्र से चर्चा किया करते थे। पिता पुत्र में तर्क होता और तर्कों की परिणति होती शंकाओं का समाधान पूर्ण ज्ञान से। narendra के पिता विश्वनाथ बाबू विद्वान और साहित्यिक रुचि के व्यक्ति थे। उनकी मंडली रायपुर में ही जम गई। उनके घर पर नित्य विद्वानों और साहित्यिक अभिरुचि के व्यक्तियों की गोष्ठियां हुआ करती थी। अनेक गंभीर विषयों पर चर्चाएं होती थी। narendra ध्यानपूर्वक इन चर्चाओं और तर्कों को सुनते और गुनते थे। इन गोष्ठियों से उनके ज्ञान का भंडार आपूरित होता रहा। इस वातावरण ने narendra के जिज्ञासु मन को उद्वेलित कर दिया। उनका मानसिक स्तर अपने आयु से ऊंचा उठ गया। narendra जो भविष्य में विवेकानंद बने, ज्ञान को देखने की उनकी व्यावहारिक दृष्टि को हम समझते हैं इस बात से। उनका कहना था, you will be nearer to heaven through football than through study of the Gita. You will understand the Gita better than biceps, your muscle a little stronger. इन शब्दों के साथ यदि आज के पाठ्यक्रम का आकलन करें तो आज के पाठ्यक्रम इतना व्यापक और बोझिल हो चुके हैं कि बच्चों के पास खेलने का पर्याप्त समय ही नहीं है। स्थिति यह बन पड़ी है कि बच्चे न तो फुटबॉल के खिलाड़ी बन पा रहे हैं और न ही गीता से ज्ञान ले पा रहे हैं। रायपुर में गुजरे हुए narendra के बालपन के इन शब्दों का चिंतन और मनन किया जाए तो हमारी शिक्षा पद्धति कैसी होती, इसका आप आकलन कर सकते हैं। बहरहाल दो वर्ष व्यतीत हुए, narendra के पिता ने अपना स्वास्थ्य लाभ अर्जित किया और कलकत्ता जाने का समय आ गया। narendra के पिता तन से परिपुष्ट हो चुके थे, जबकि narendra तन और मन दोनों से ही परिपुष्ट हो चुके थे। रायपुर से ही narendra आत्मविश्वासी हुए। कहते हैं दो वर्षीय रायपुर प्रवास के दौरान narendra ने अपने पिता से पाक कला का भी प्रशिक्षण लिया था। इतना ही नहीं, यहाँ वे तैराकी, नौकायन, तलवारबाजी, व्यायाम और अभिनय में भी निपुण हुए। दो वर्षों तक narendra का रायपुर प्रवास रहा। रायपुर प्रवास के दौरान जिस सरोवर में स्नान करने जाते थे बाल narendra, उसी के बीचों बीच आज स्वामी विवेकानंद की ध्यानमग्न अवस्था में सैंतीस फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित है। ध्यानमग्न अवस्था में बैठी सबसे ऊंची प्रतिमा के चारों ओर फैले सरोवर, जिसका नाम है बूढ़ा तालाब, उसी बूढ़ा तालाब से चिर युवा विवेकानंद के जीवन के दो महत्वपूर्ण वर्ष रायपुर में। ऐसा माना जाता है कि narendra के आध्यात्मिक यात्रा की शुरुआत छत्तीसगढ़ की धरा से ही हुआ था। यह थी स्वामी विवेकानंद के बचपन की बातें। विवेकानंद का विशाल व्यक्तित्व, पूरी दुनिया को दिया गया उनका संदेश, उठो जागो और तब तक ना रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। छत्तीसगढ़ की धरा में हम कह सकते हैं कि छत्तीसगढ़ की धरा में भी वो खासियत है जो किसी व्यक्ति को व्यावहारिकता, प्राकृतिक संदर्भ और तर्क शास्त्र में वैसा ही प्रवीण बना सकता है, वैसी ही तेजस्विता प्रदान कर सकता है जो narendra को स्वामी विवेकानंद बनाकर प्रदान किया। युवा दिवस के अवसर पर आप भी अपने लक्ष्यों को हासिल करने का संकल्प लें और तब तक ना रुकें जब तक आपके संकल्पित लक्ष्य हासिल ना हो जाएं।